मित्रों नमस्ते जी, आइए हम Baliram Chaurasia BL knowledge point में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। बीपीएससी संगीत परीक्षा के साथ साथ देश के अन्य सभी संगीत परीक्षाओं में यह वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगी। अतः इस वीडियो को देखिए और संगीत के करियर में सफल होइए, यही हमारी कामना और वीडियो बनाने का उद्देश्य है। तो चलिए शुरू करते हैं। हम जानते हैं कि उत्तर भारत में दस थाटों का प्रचलन है और दक्षिण भारत में उन्नीस थाटों का प्रचलन है। तो आज हम दस थाटों को ट्रिक के माध्यम से याद कर लेंगे, उसके बाद से राग के बारे में चलेंगे। इसी तरह से इस MASTER VIDEO में हम आपको संपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का समावेशन करके देंगे। तो आइए शुरू करते हैं। हम जानते हैं कि थाट जो होता है राग का जनक होता है। आप जितना भी राग सुनते हैं किसी न किसी थाट से उत्पन्न होता है। तो उत्तर भारत के दस थाटों को हम ट्रिक के माध्यम से याद करते हैं। हम जानते हैं कि दस थाट में सात स्वरों का प्रयोग करके थाट को बनाया गया है और स्वर हम जानते हैं कि बारह है, जिसमें सात, सात जो होता है शुद्ध स्वर होते हैं और पांच विकृत स्वर होते हैं। तो सात में षडज, ऋषभ, गंधार, मध्यम, पंचम, धैवत और निषाद शुद्ध होते हैं और इसमें ऋषभ, गंधार, धैवत और निषाद कोमल भी होते हैं और शुद्ध भी होते हैं। तो इस तरह से चार हो गए ये। और फिर मध्यम जो होता है वो तीवर का भी काम करता है, तीवर मध्यम का भी प्रयोग होता है। तो पांच विकृत स्वर हो गए, तो टोटल आपका स्वर कितना हो गया बारह, सात शुद्ध स्वर और पांच विकृत। तो देखिए इसमें बिलावल थाट जो है सात स्वरों से मिला है, मिलके बना है, तो वो सातों स्वर जो होता है इसमें शुद्ध शुद्ध लगते हैं। तो षडज, ऋषभ, गंधार, मध्यम, पंचम, धैवत, निषाद, इसमें सभी सातों स्वर शुद्ध होते हैं। तो याद रखिएगा बिलावल में शुद्ध होते हैं सातों। और कल्याण देखिए, कल्याण थाट में इसके लिए आप चूँकि आप गायन से संबंधित हैं तो इसके लिए ट्रिक याद करिएगा, मैं कल तीव्र गाऊंगा, मैं कल तीव्र गाऊंगा कल्याण के लिए ट्रिक है। तो कल से हो गया कल्याण थाट और मैं तीव्र से हो गया म तीव्र, मैं तीव्र का मतलब म तीव्र। इसमें छह स्वर जो होता है शुद्ध होते हैं, षडज, ऋषभ, गंधार, पंचम, धैवत और निषाद, और इसमें म तीव्र लगता है। तो याद करिएगा मैं कल तीव्र गाऊंगा मतलब कल से कल्याण में आपको म तीव्र लगता है। तो क्वेश्चन पूछ जाए आपसे कल्याण थाट में कौन से विकृत स्वर का प्रयोग होता है, तो उसका आंसर होगा मध्यम। देखिए खमाज थाट, खमाज थाट के लिए ट्रिक है खानी, खानी खा का मतलब होता है खमाज थाट और नी, नी यहाँ पे कोमल लगेगा। तो देखिए छह स्वर जो होता है निषाद को छोड़कर बाकी सभी शुद्ध स्वर लगेंगे इसमें, तो याद रखिएगा इसमें नी कोमल होता है। सा रे ग म प ध ये सभी शुद्ध होंगे और नी कोमल होगा। तो इसके लिए ट्रिक बना लीजिएगा खानी। अगला देखिए भैरव थाट। भैरव थाट के स्वर क्या होंगे? तो इसके लिए रब रिसावत, इसके लिए ट्रिक बनाइएगा रब रिसावत। रब रिसावत मतलब रब मतलब भैरव, रव मतलब भैरव और रिसावत। देखिए <clears throat> रिसावत का, रिसावत का मतलब ऋषभ, आवत का मतलब धैवत। रव रिसावत मतलब भैरव में ऋषभ और धैवत जो होता है कोमल लगता है, बाकी शुद्ध स्वर लगते हैं। तो रव रिसावत याद रखिएगा इसका ट्रिक। भैरव, भैरव थाट में क्वेश्चन पूछे कि भैरव थाट में कौन कौन से विकृत स्वर लगते हैं, तो आपको ऋषभ और धैवत याद रखना है, बाकी सभी शुद्ध स्वर लगते हैं। तो मारवा थाट, मारवा थाट के लिए आपका ट्रिक है मारेम। मारेम, मा से मारवा थाट और रे से हो गया ऋषभ कोमल और म से हो गया म तीवर। ठीक है जी। तो ये स्वर इसमें मारवा थाट के लिए मारेम याद रखिएगा ट्रिक, मारेम मतलब मारवा थाट में ऋषभ कोमल लगेगा और म विकृत के रूप में मतलब म मध्यम तीव्र लगेगा। अगला है काफी थाट। तो काफी थाट के ट्रिक याद रखिएगा कागनी। कागनी कौवा जो होता है उसका स्त्रीलिंग कागनी। तो का से हो गया काफी थाट और इसमें गंधार और निषाद कोमल लगेंगे। गंधार और निषाद कोमल लगते हैं। कागनी मतलब काफी थाट में सभी शुद्ध स्वर लगेंगे, सिर्फ गंधार और निषाद कोमल लगेंगे, याद रखिएगा। चलिए पूर्वी थाट के लिए ट्रिक याद रखिए, पूरे मत। पूर्वी थाट के लिए क्या याद रखिएगा, पूरे मत। पू से हो गया पूर्वी थाट और रे से हो गया ऋषभ, इसमें कोमल लगेगा, म तीव्र लगेगा और त मतलब धैवत। पूरे मत मतलब पूर्वी थाट में ऋषभ कोमल, म तीव्र, धैवत कोमल। तो याद रखिएगा पूरे मत। इस तरह से आप याद रख सकते हैं। पूछे आपसे क्वेश्चन कि पूर्वी थाट में कौन कौन से विकृत स्वर होते हैं, तो ऋषभ, मध्यम और धैवत याद रखिएगा। या आपसे प्रश्न ऐसे पूछ सकता है, वैसा थाट का नाम बताइए जिसमें ऋषभ, मध्यम और धैवत विकृत लगते हैं, तो उसका आंसर हो जाएगा पूर्वी थाट। आइए असावरी थाट को याद करते हैं। तो असावरी थाट के लिए आपका ट्रिक है आगे धनी। आगे धनी का मतलब होता है आ से असावरी थाट, ग से आपको कोमल ग लगेगा गंधार, और <clears throat> धैवत भी कोमल लगेगा, निषाद भी कोमल लगेगा। तो असावरी थाट के लिए आगे धनी याद रखिएगा। आगे धनी मतलब आपके आगे धनी आदमी है, मतलब आगे आप धनी आदमी बनने वाले हैं। तो आ से असावरी, असावरी थाट में आप गंधार, धैवत और निषाद को कोमल लगा के आप थाट बना सकते हैं। तो क्वेश्चन पूछे असावरी थाट में कौन कौन से विकृत स्वर होते हैं, तो गंधार, धैवत और निषाद याद रखिए। आगे बढ़िए भैरवी थाट। तो भैरवी थाट के लिए आपका, भैरवी थाट के लिए ट्रिक बनाया गया है रवि रिगावत निशा को, रवि रिगावत निशा को मतलब रवि रिसा रिगा रहा है निशा को, निशा को चिढ़ा रहा है। तो इसके लिए ट्रिक याद रखिएगा, रवि रिगावत निशा को, रवि से भैरवी, रवि से भैरवी थाट हो गया, री से आपका जो देखिए ऋषभ, ऋषभ हो गया, और ग से गंधार हो गया, मतलब रे और ग, ऋषभ और ग आपका कोमल लगेगा, वत से मतलब धैवत, धैवत आपका यहाँ पे रे ग और ध यहाँ पे आपका कोमल हो गया, और निशा, निशा से हो गया निषाद, निशा से हो गया निषाद। तो इसमें आपका ऋषभ, गंधार, धैवत और निषाद को कोमल लगता है, तो उससे बनता है भैरवी थाट। तो इसके लिए ट्रिक याद रखिएगा, रवि रिगावत निशा को याद रख लीजिएगा। आपसे क्वेश्चन पूछ दे वैसा थाट का नाम बताइए जिसमें ऋषभ, गंधार, धैवत और निषाद कोमल लगते हैं, तो उसका आंसर हो जाएगा भैरवी थाट। अब देखिए अगला है जो तोड़ी थाट। तोड़ी थाट दसवां, दसवां थाट क्या है, तोड़ी थाट। तो इसके लिए ट्रिक है तोरी गमे में धावत, मतलब तोरे गम में धावत, मतलब आपको गम है तो उसमें मैं धावत। तो इसमें देखिए तोरी मतलब तोरी थाट, आ ग तो से हो गया तोड़ी थाट, री से ऋषभ कोमल लगेगा, ग से गंधार कोमल लगेगा और इससे म तीवर लगेगा, और धावत का मतलब धैवत, ध, ध इसमें कोमल लगेगा, तो तोरी गमे धावत, इसका याद रखिएगा। तोरी गमे धावत का मतलब हो गया तोड़ी थाट में ऋषभ, गंधार, मध्यम और धैवत विकृत स्वर लगते हैं, तो ऋषभ र कोमल, ग कोमल, म तीवर और ध कोमल स्वर का प्रयोग होता है तोड़ी थाट में। तो इस तरह से हमने दस थाट जान लिया। इस पर कोई भी प्रश्न आएगा आप उसको गलत नहीं करेंगे, यह हम उम्मीद करते हैं। चलिए अब राग, इसमें आश्रय राग को पढ़ते हैं। आश्रय राग उसको बोलते हैं जो थाट के नाम पर जिनके नाम पढ़ते हैं उनको आश्रय राग, मतलब जिस थाट से जो राग बनता है और उसी नाम से जाना जाता है। जैसे भैरवी थाट है तो भैरवी राग यदि भैरवी थाट से बन गया तो भैरवी नाम पड़ा भैरवी थाट पर, तो भैरवी राग को भैरवी थाट का आश्रय राग बोला जाता है। तो जिस तरह से थाट दस है उस तरह से आश्रय राग भी दस होते हैं। तो देखिए पहला राग है राग भैरव। राग भैरव, अब इस तरह इसमें कितने तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे, इसमें देखिए ट्रिक के माध्यम से हम आपका सब क्लियर कर देते हैं। देखिए राग भैरव, इसके लिए ट्रिक याद रखिएगा, भैरव संपूर्ण धरे, भैरव संपूर्ण धरे मतलब भैरव संपूर्ण धर रहा है, मतलब पकड़ रहा है। तो इसलिए देखिए भैरव, भैरव से भैरव राग हो गया, और संपूर्ण से इसका जाति संपूर्ण संपूर्ण, मतलब इसके आरोह अवरोह में साथ साथ स्वर का प्रयोग किया जाता है। तो इसकी जाति संपूर्ण संपूर्ण हो गई। और धरे का मतलब इसमें वादी स्वर धैवत है, मतलब कोमल धैवत, और संवादी स्वर ऋषभ, ऋषभ कोमल तो भैरव थाट में रे और ध कोमल लगता है। तो आपसे पूछा जाए प्रश्न कि भैरव थाट का, भैरव राग का वादी स्वर क्या है, तो उसमें निषाद, मध्यम और पंचम और कोमल धैवत, तो आपका आंसर हो जाएगा कोमल धैवत। और संवादी स्वर क्या हो जाएंगे? कोमल रे। धैवत जो होता है वादी, वादी स्वर मतलब सबसे ज़्यादा जिस स्वर का प्रयोग होता है उसको वादी स्वर बोलते हैं। तो कोमल ध का प्रयोग सबसे ज़्यादा भैरव राग में होता है। और उसके बाद ऋषभ मतलब रे का प्रयोग होता है, इसलिए रे को संवादी कहते हैं। इसका गायन काल प्रातःकाल हो जाता है। तो याद रखिएगा प्रातःकाल का राग है भैरव राग। तो इसमें इसका ट्रिक याद रखिएगा, भैरव संपूर्ण धरे मतलब भैरव राग की जाति संपूर्ण संपूर्ण है, वादी धैवत है और संवादी ऋषभ है। तो इस तरह से आप जो भी प्रश्न पूछेगा, गायन काल प्रातःकाल है, तो इसमें जिस तरह का भी प्रश्न पूछे आप गलत नहीं करिएगा। अगला देखिए राग अल्हैया बिलावल, मतलब ये बिलावल थाट से उत्पन्न होता है। बिलावल थाट से मतलब केवल राग बिलावल कहिएगा तो उसमें कोमल नी नहीं लगता है, लेकिन यदि कोमल नी लगा दीजिएगा तो उसको अल्हया, अल्हया बिल, बिलावल राग बोलते हैं। अल्हया बिलावल, बिलावल राग में सिर्फ कोमल नी लगा दीजिएगा तो वो अल्हया बिलावल बन जाता है। देखिए इसके लिए ट्रिक है अहिल्या धागा सड़सठ। अहिल्या धागा सड़सठ, सड़सठ का मतलब होता है इसका जाति जो होता है साडव संपूर्ण होता है, साडव संपूर्ण होता है। इसमें आप आरोह में मध्यम को वर्जित कर दिया जाता है तो इसकी जाति हो जाती है साडव संपूर्ण। और अहिल्या धागा, अहिल्या मतलब अल्हैया बिलावल, अल्हैया बिलावल राग, अहिल्या का मतलब अल्हैया बिलावल राग, और धागा, धागा का मतलब इसमें वादी स्वर धैवत है और संवादी स्वर गंधार है। इसको दिन के प्रथम पहर में गाते हैं, याद रखिएगा। तो अल्हैया बिलावल के लिए ट्रिक याद रखिएगा, अल्ह-, अहिल्या धागा सड़सठ मतलब इसकी जाति साडव संपूर्ण और इसका वादी स्वर धैवत और संवादी स्वर गंधार दिन के प्रथम पहर में गाते हैं। इसमें म स्वर को वर्जित किया गया है। यदि बिलावल राग में कोमल नी का प्रयोग कर दिया जाता है, कोमल निषाद, तो वो अल्हैया बिलावल के नाम से जाना जाता है, इस बात को याद रखिएगा। अगला देखिए राग यमन। राग यमन देख लीजिए। राग यमन इसके लिए ट्रिक बनाइए, मन के कल्याण हेतु संपूर्ण गाना। मन के कल्याण हेतु संपूर्ण गाना मतलब संगीत तो होता है ये, यदि किसी के मन को दुख हुआ है तो उस मन को दुख हटाने के लिए, मन को कल्याण करने के लिए गीत गाया जाता है। तो इसके लिए ट्रिक बना लीजिएगा, मन के कल्याण हेतु संपूर्ण गाना। मन मतलब यमन राग, मन मतलब यमन राग, और कल्याण मतलब ये कल्याण थाट से उत्पन्न होता है, कल्याण थाट से उत्पन्न होता है। और ये अल्हया बिलावल, बिलावल थाट से उत्पन्न, भैरव राग जो है भैरव थाट से उत्पन्न होता है। और यमन, मन के कल्याण हेतु संपूर्ण गाना, यमन मतलब यमन राग और कल्याण थाट से उत्पन्न होता है। और कल्याण थाट में आप जानते हैं कि म तीव्र लगता है, बाकी शुद्ध स्वर लगते हैं।
संपूर्ण गाना, संपूर्ण मतलब इसकी जाति संपूर्ण संपूर्ण है। आरोह में भी सात स्वर लगते हैं और अवरोह में भी सात। और गाना का मतलब होता है इसमें वादी स्वर गंधार और संवादी स्वर निषाद। ठीक है जी। यमन राग में वादी स्वर क्या है? गंधार और संवादी स्वर निषाद। इसको रात्रि के प्रथम पहर में गाते हैं। रात्रि के प्रथम पहर में यमन राग गाया जाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछे, वैसा राग बताइए जिसका वादी स्वर गंधार, संवादी स्वर निषाद और जिसको रात्रि के प्रथम पहर में गाते हैं, तो वह हो जाएगा उत्तर उसका राग यमन। अगला बढ़िए, आगे का राग देखिए, राग भैरवी। राग भैरवी के लिए ट्रिक है रवि संपूर्ण मासा। रवि संपूर्ण मासा, रवि संपूर्ण मासा, रवि मतलब राग भैरवी और संपूर्ण माने इसकी जाति संपूर्ण संपूर्ण है, आरोह में भी सात और रोह में भी सात। और मासा मतलब वादी स्वर मध्यम और संवादी स्वर षडज। तो रवि संपूर्ण मासा भैरवी है, चूंकि इसका थाट क्या होगा? भैरवी थाट। और ये संपूर्ण संपूर्ण इसकी जाति है, वादी मध्यम है, संवादी षडज है और इसको प्रातः काल में गाते हैं। लेकिन यह सदाबहार राग है, इसको चौबीसों घंटा गाया जा सकता है। तो प्रश्न पूछा गया है कि वैसा राग बताइए जिसको चौबीसों घंटा गाया जा सकता है, तो उसका उत्तर होता है भैरवी राग। आगे बढ़िए, मारवा राग। मारवा राग ये भी चूंकि मारवा थाट से उत्पन्न है तो यह आश्रय राग है मारवा थाट का। तो इसके लिए ट्रिक बनाइए, मारे सासा रोवत, मतलब मारे सासू, सासू मारे तो रोवत, इस तरह से ट्रिक बना लीजिए। सासू मारे तो रोवत, तो मारे से मतलब मारवा राग हो गया, मारवा राग हो गया। और सासा, सासू का मतलब साडव साडव इसकी जाति, साडव साडव इसकी जाति। और रोवत, रो से ऋषभ इसका वादी स्वर, और वत से मतलब धैवत संवादी स्वर। दिन के अंतिम पहर में गाते हैं इसको। तो मारेम, मारेम सासू तो रोवत, इस तरह से ट्रिक बना लीजिएगा। सास, सासू से साडव, साडव इसकी जाति, मारे से मारवा राग हो गया, और रोवत से रो से ऋषभ इसका वादी और वत से धैवत इसका संवादी स्वर हुआ। तो इस तरह से आप मारवा थाट, मारवा राग के बारे में कोई भी प्रश्न पूछे उसको गलत नहीं करिएगा। अगला देखिए राग खमाज, ये भी खमाज थाट से उत्पन्न है, ये भी खमाज थाट का आश्रय राग है राग खमाज। तो इसके लिए ट्रिक बनाइए, खास संगनी, खास संगनी, खास मतलब विशेष और संगनी मतलब वाइफ समझ लीजिए। तो खास संगनी याद रखिए, खास संगनी, खास से खमाज थाट मतलब खमाज राग, और स से साडव और सन से संपूर्ण मतलब इसकी जाति साडव संपूर्ण है। और गनी, गनी का मतलब संगनी, गनी का मतलब गंधार, इसमें जो होता है कोमल गंधार लगता है और वह वादी स्वर होता है खमाज राग में, और निषाद जो होता है संवादी स्वर होता है।
तो इसमें देखिए आपको मैं बता दूं, खाजा रे एक और ट्रिक है, खाजा रे मतलब आपको जो है इसमें आरोह में ऋषभ को वर्जित कर दिया जाता है, इसलिए इसकी जाति आरोह की जाति साडव हो जाती है और अवरोह में कोई स्वर वर्जित नहीं, इसलिए उसकी संपूर्ण अवरोह की जाति संपूर्ण हो जाती है। तो रात्रि के सेकंड पहर में आप गाते हैं खमाज राग को। याद रखिएगा खमाज राग के लिए आपको इसकी जाति साडव संपूर्ण है, गंधारवादी और निषाद संवादी। तो आगे बढ़िए, काफ़ी राग। राग काफ़ी के बारे में आपसे प्रश्न जो भी पूछा जाए उसको आप चुटकियों में हल करेंगे, क्योंकि इसका ट्रिक है काफ़ी है संपूर्ण पासा, मतलब पासा जो खेल रहे हैं वही काफ़ी है। इसके लिए ट्रिक बना लीजिए, काफ़ी है संपूर्ण पासा। काफ़ी मतलब काफ़ी राग, और संपूर्ण माने इसकी जाति संपूर्ण संपूर्ण है, मतलब सात आरोह में भी सात अवरोह में भी, और पासा मतलब पंचम इसका वादी और षडज इसका संवादी, और इसको मध्य रात्रि में गाते हैं। तो काफ़ी है संपूर्ण पासा, यह मध्य रात्रि में गाने वाला राग है। ना राग का नाम है काफ़ी राग। तो काफ़ी राग से जो भी प्रश्न पूछे वो गलत मत करिएगा। पूछ ले कि वैसा राग का नाम बताइए जो इसकी जाति संपूर्ण संपूर्ण हो और जिसका संवादी षडज हो, तो ये क्या होगा जी, काफ़ी राग होगा। और वादी जिसका पंचम हो वो काफ़ी राग, मध्यरात्रि में इसका गायन होता है। असावरी राग। <clears throat> Asavari राग की बात करें तो यह असावरी थाट का आश्रय राग है और इसके लिए ट्रिक बनाते हैं जिससे आपका एक भी प्रश्न इससे संबंधित गलत नहीं होंगे। तो इसके लिए ट्रिक है आशा आस की धागा, आशा को आस की धागा या आशा की आस की धागा, आशा की आस की धागा, आस से असावरी और आस से यहाँ पे हो गया आडव संपूर्ण इसकी जाति हो गए। आसावरी राग की जाति आडव संपूर्ण हो गए। धा मतलब धैवत इसका वादी स्वर और ग से गंधार इसका संवादी स्वर, और दिन के सेकंड पहर में गाते हैं, मतलब दिन के दूसरे पहर में आप इसको गाएंगे। तो आसावरी थाट से, आसावरी राग से जो भी प्रश्न पूछेंगे आप गलत मत करिएगा। अगला राग है राग आश्रय पूर्वी थाट से उत्पन्न राग का नाम है राग पूर्वी। इसके लिए ट्रिक बनाइएगा पुसंगनी। पुसंगनी, पु से पूर्वी राग हो गया और संग से संपूर्ण संपूर्ण इसकी जाति हो गया, ग से गंधार इसका क्या हो गया वादीश्वर और निषाद इसका संवादीश्वर। दिन के अंतिम पहर में गाते हैं। तो पूर्वी थाट से आपसे प्रश्न पूछा जाए पूर्वी राग से कि पूर्वी राग का गायन समय कब होता है, तो दिन का अंतिम पहर। आपसे पूछ दे पूर्वी राग का वादी स्वर बता दो तो गंधार होगा उत्तर। पूर्वी राग का संवादी स्वर क्या होता है, निषाद। आपसे पूछे पूर्वी राग का जाति क्या होता है तो आपको बताना है संपूर्ण संपूर्ण। याद रखिएगा ट्रिक पुसंगनी। अब देखिए अगला आश्रय राग है तोड़ी राग। तोड़ी थाट से उत्पन्न, तोरे गम में धावत मतलब तोड़ी, तोड़ी जो थाट होता है उसमें ऋषभ गंधार कोमल लगते हैं, मत तीव्र लगता है, धैवत आपका कोमल लगता है। तो इस बात को आपको याद रखना है।
तोड़ी राग क्या के लिए ट्रिक है, तोरी संग प्रेम की धागा, तोरी संग प्रेम की धागा, तोरी संग प्रेम की धागा मतलब तोरी मतलब तोड़ी राग और संग से इसकी जाति संपूर्ण संपूर्ण है, और धागा मतलब धैवत इसका वादी, गंधार इसका संवादी, दिन के दूसरे पहर में इसको गाते हैं। तो इस तरह से जो है हम आपको थाट और थाट के आश्रय राग के बारे में बताए हैं। इससे संबंधित एक भी प्रश्न गलत मत करिएगा। अब अगले टॉपिक के रूप में आपसे अगला प्रश्न पूछा जाए कि सितार बजाने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग किया जाता है, तो उसका नाम होता है मिजराब। अगला प्रश्न है मालकोस राग की जाति क्या है, तो आडव आडव इसकी जाति है, क्योंकि इसके जो है आरोह अवरोह में ऋषभ और पंचम वर्जित होता है। तो मालकोस की राग, मालकोस राग की जाति क्या है, आडव आडव। देखिए अगला प्रश्न है ताल के प्राण होते हैं, कितने प्राण होते हैं, तो दस प्राण होते हैं ताल के, याद रखिएगा ताल के दस प्राण होते हैं। अब देखिए कल्याण राग के तीव्र मध्यम को शुद्ध मध्यम में बदल दिया जाए तो किस राग की झलक आपको मिलेगी, तो बिलावल राग। बिलावल राग की झलक आपको मिलेगी यदि कल्याण में तीव्र मध्यम को शुद्ध मध्यम कर दीजिएगा तो बिलावल, क्योंकि बिलावल थाट में जो होता है बिलावल राग में सभी शुद्ध स्वर होते हैं। कल्याण में मन के कल्याण के लिए गाना मतलब आपको जो है कल्याण में मत तीव्र लगता है, ठीक है जी। तो कल्याण में तीव्र मध्यम की जगह पर शुद्ध कर दीजिएगा तो बिलावल राग आपको मिल जाएगी, क्योंकि कल्याण में देखिए सारे ग म ये म तीव्र होता है पदनी, और बाकी शुद्ध स्वर होते हैं, और बिलावल में सभी शुद्ध स्वर होते हैं। तो आपसे प्रश्न पूछ दिया जाए कल्याण के मध्यम तीव्र मध्यम को यदि शुद्ध कर दिया जाए तो क्या प्राप्त होगा, तो आपको बिलावल थाट प्राप्त हो जाएगा या बिलावल राग। देखिए अब आगे पढ़ते हैं, बुद्ध काल में बिहार के वैशाली की बुद्ध जो महात्मा बुद्ध थे उनके काल में वैशाली में प्रसिद्ध नर्तकी थी, उसका नाम क्या था, तो आम्रपाली। अगला प्रश्न है बिहार का लोक नृत्य क्या है, झिंझिया। झिंझिया नृत्य में जो है बिहार के लोग इंद्र को खुश करने के लिए यह नृत्य करते हैं, याद रखिएगा। अब देखिए सुलताल, सुलताल और झपताल दोनों में दस दस मात्राएं होती हैं। सुलताल और झपताल में दस दस मात्राएं होती हैं। रूपक ताल और तीव्र ताल में सात सात मात्राएं होती है, याद रखिएगा। धमार ताल और दीपचंडी ताल में चौदह चौदह मात्राएं होती हैं। धमार ताल और दीपचंडी ताल में चौदह चौदह मात्राएं होती हैं। लक्ष्मी ताल और गणेश ताल में अठारह अठारह मात्राएं होती हैं, याद रखिएगा। तो रूप, रूपक ताल और झप ताल में आपको रूपक ताल में और तीव्र ताल में सात सात मात्राएं, शूल ताल झप ताल में दस दस मात्राएं, धमार ताल दीपचंडी ताल में चौदह चौदह मात्राएं, लक्ष्मी ताल और गणेश ताल में अठारह अठारह मात्राएं होती हैं। देखिए अगला प्रश्न है बिहार का प्रसिद्ध वाद्य यंत्र क्या है, तो नरसिंह वाद्य यंत्र। नरसिंह वाद्य यंत्र ये देखिए सुशील श्रेणी मतलब इसको हवा से फूंक कर बजाया जाता है। तो बिहार का प्रसिद्ध वाद्य यंत्र क्या है, नरसिंह, इसको फूंक कर हवा से बजाया जाता है, सुशील श्रेणी में आता है।
बिहार का लोकगीत क्या क्या है? तो फगुआ है, चैता है, कजरी है, होली है, ये सभी बिहार में इसका जो है बिहार में लोकगीत है। अगला देखिए उत्तर भारत संगीत, उत्तर भारतीय संगीत में कोमल रे को, कोमल रे को दक्षिण भारत में क्या कहा जाता है? शुद्ध रे कहा जाता है। तो उत्तर भारत में जो आपका कोमल ऋषभ होता है उसको दक्षिण भारत में शुद्ध ऋषभ कहा जाता है, याद रखिएगा। अब देखिए संगीत पत्रिका, मासिक पत्रिका है संगीत पत्रिका। संगीत पत्रिका हाथरस से, हाथरस से कौन निकालते थे? तो डॉक्टर लक्ष्मी नारायण गर्ग द्वारा यह 1955 में शुरू किया गया था। तो संगीत पत्रिका, संगीत पत्रिका का संपादन कौन करते थे? तो डॉक्टर लक्ष्मी नारायण गर्ग। कब से शुरू किए थे? 1955 में, याद रखिएगा। अब देखिए संगीत सम्राट की उपाधि किनको दिया गया है? संगीत सम्राट की उपाधि अनोखेलाल मिश्र को दिया गया है। अनोखेलाल मिश्र को संगीत सम्राट की उपाधि दिया गया है और इनको ना धिन धिन्ना के जादूगर के रूप में भी जाना जाता है। ये तबला वादक हैं। अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न हम बता रहे हैं आपको, ये हिंदुस्तानी संगीत में दस थाट पद्धतियों का प्रचलन किया था, किन्होंने किया था? तो विष्णु नारायण भातखंडे जी किए थे। तो उत्तर भारत या हिंदुस्तानी संगीत पद्धति में दस थाटों का प्रचार है, जबकि दक्षिण भारत में उन्नीस थाटों का प्रचार है। तो यहाँ पे उत्तर भारत में पंडित विष्णु नारायण भातखंडे जी दस थाटों के प्रचार के प्रवर्तक थे, उसके सूत्रधार थे। देखिए वायलिन को बजाने के लिए कमानी का प्रयोग करते हैं, वायलिन को बजाने के लिए कमानी का प्रयोग किया जाता है। मूर्छनाओं की कुल संख्या इक्कीस होती है। आपसे क्वेश्चन पूछे कुल कितने मूर्छनाएं होती हैं, तो इक्कीस। अब देखिए सात स्वरों को आरोह अवरोह में करना ही मूर्छनाएं हैं। आपसे पूछे मूर्छनाएं क्या है, तो सात स्वरों को आरोह रूप में आप जाइए और सात स्वरों को अवरोह रूप में आइए, इसी क्रिया को हम मूर्छना कहते हैं। तो टोटल इक्कीस होती है। अब देखिए एक ग्राम में मूर्छनाओं की संख्या कितनी है? सात। तो एक ग्राम में मूर्छनाओं की संख्या सात और हम जानते हैं कि टोटल मूर्छनाएं कितनी होती हैं? इक्कीस। तो तीन ग्राम हो जाएंगे। पहला ग्राम षडज ग्राम, इसमें सात मूर्छनाएं होती हैं। उसके बाद मध्यम ग्राम होता है, इसमें भी सात मूर्छनाएं होती हैं। गंधार ग्राम, इसके लिए भी सात मूर्छनाएं होती हैं। तो देखिए तीनों ग्राम के लिए एक, एक ट्रिक याद रख, ट्रिक याद रखिए, समग्र। समग्र का मतलब होता है स से षडज ग्राम, म से मध्यम ग्राम, ग्र से मतलब गंधार ग्राम। तो तीनों ग्राम के लिए ट्रिक याद रखिएगा, समग्र मतलब षडज ग्राम में सात मूर्छनाएं, मध्यम ग्राम में सात मूर्छनाएं, गंधार में भी सात मूर्छनाएं। तो टोटल आपका कुल मूर्छनाओं की संख्या क्या होगा? इक्कीस। अब देखिए ध्रुपद गायन में, ध्रुपद जो गाया जाता है, ध्रुपद गायन, ध्रुपद गायन शैली में चार वाणियाँ का प्रयोग किया जाता है, चार वाणियों का प्रयोग किया जाता है। तो चार वाणी कौन है? खंडार वाणी, खंडार वाणी है, डागुर वाणी है, नौहार वाणी है और कोमलहार वाणी है। तो ध्रुपद गायन में चार तरह के वाणियों का प्रयोग होता है। क्वेश्चन पूछ दे कि ध्रुपद गायन में कितने जो है वाणियों का प्रयोग होता है? तो चार। और क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि ध्रुपद गायन में कौन सा वाणी का प्रयोग नहीं होता है? एक दे दे खंडार वाणी, दूसरा डागुर वाणी, तीसरा नौहार वाणी और चौथा में कुछ भी दे दे, राम वाणी दे दे, तो आपका जो है कौन इसमें गलत है? तो चौथा राम वाणी नहीं है बल्कि कोमलहार वाणी। तो इस तरह से याद रखना है, प्रश्न ऐसे पूछा जा सकता है। आगे देखिए, सदा रंग और आधा रंग, मतलब दो कलाकार थे सदा रंग और आधा रंग, इनके आश्रयदाता क्या थे? मतलब किनके दरबार में इनको आश्रय मिला था? तो मोहम्मद शाह रंगीले, ये मुगल बादशाह थे मोहम्मद शाह रंगीले, इनके दरबार में सदा रंग और आधा रंग दो कलाकार रहते थे। देखिए अलाप के प्रकार, अलाप कितने तरह के होते हैं? तो रूपक अलाप होता है, अलापती अलाप होता है, रागालाप होता है। तो तीन तरह का अलाप यहाँ पे हो गया आपको जी। अब देखिए वर्गीकरण के अनुसार वाद्यों, वाद्यों को कितना प्रकार होता है वर्गीकरण, मतलब कितने प्रकार के वाद्य यंत्र होते हैं? तो चार प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के वाद्य यंत्र होते हैं। पहला तत्व वाद्य यंत्र, मतलब ये जो होते हैं ये तार से बने होते हैं, तो तार से बने वाद्य यंत्र को आप तत्व वाद्य यंत्र कहते हैं। सुशीर वाद्य यंत्र मतलब ये बांस वगैरह का बना होता है जिसमें आप फूंक कर हवा देकर बजाते हैं। ये तत्व वाद्य यंत्र में आपका बीड़ा हो गया, तानपुरा हो गया, जिसमें तार का प्रयोग होता है, वो सभी तत्व में। सुशीर में जैसे बांसुरी हो गया, शहनाई हो गया, ये सभी सुशीर जिनको हवा से फूंक कर बजाते हैं। और देखिए औनद वाद्य, औनद वाद्य यंत्र ये क्या होते हैं? ये चमड़ा से ढके होते हैं, जैसे तबला हो गया, ढोलक हो गया। और चौथा होते हैं घन वाद्य यंत्र, मतलब ये धातु के बने होते हैं, धातु के बने होते हैं, इससे इसको जो है धातु से पीट कर या लकड़ी से पीट कर बजाया जाता है। अगला देखिए, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है नाट्य शास्त्र के रचयिता कौन है? तो भरत जी हैं, पंडित भरत जी हैं नाट्य शास्त्र के रचयिता। और संगीत रत्नाकर के रचयिता कौन है? सारंगदेव, पंडित सारंगदेव जी हैं संगीत रत्नाकर के रचयिता। और नाट्य शास्त्र के रचयिता कौन है? भरत। देखिए भरत काल में जाति गायन का प्रचार था। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भरत काल में किस तरह के गायन शैली का प्रचार था, तो उसमें आपको जाति गायन का शैली इस तरह का दिया होगा उत्तर, तो वो सही होगा। देखिए वैदिक काल में तीन स्वर प्रचलित थे, वैदिक काल में तीन स्वरों का प्रचार था। अगला प्रश्न है अकबर के दरबार में तानसेन रहते थे। तानसेन जी का जन्म होता है ग्वालियर में, और ग्वालियर में तानसेन महोत्सव भी किया जाता है। ग्वालियर आपको मध्य प्रदेश इंदौर में पड़ता है। अब देखिए प्रथम बार बीड़ा के तारों पर स्वरों की स्थापना किसने किया? तो अहोबल जी किए। अहोबल मतलब प्रथम बार बीड़ा के तारों पर स्वरों की स्थापना किसने किया? अहोबल। औरंगजेब संगीत का कट्टर विरोधी था, औरंगजेब कट्टर विरोधी था, लेकिन उसी के काल में संगीत का ज़्यादा विकास हुआ, याद रखिएगा इस बात को। अब देखिए आगे बढ़ते हैं हम। सादा रंग आधा रंग तो आपने जाना कि मोहम्मद शाह रंगीले के दरबार में रहते थे। देखिए थाट पद्धति का प्रचलन भातखंडे जी द्वारा उत्तर भारत में किया गया है, दस थाटों का प्रचार है, और दक्षिण भारत में उन्नीस थाटों का प्रचार है।
अगला प्रश्न है, पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर जी ने गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना कब किए थे? तो 1901 में किए थे। 1901 में किए थे गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना। अब देखिए तानसेन के गुरु कौन थे? तो हरिदास। तानसेन के गुरु कौन थे? हरिदास। आपसे प्रश्न ये भी पूछता है कि ध्रुपद गायन शैली के जन्मदाता कौन थे? तो हरिदास थे। और हरिदास कौन थे? तानसेन के गुरु थे। तानसेन के गुरु थे। अगला प्रश्न है, देखिए अमीर खुसरो ने छल से किसको हराया था? तो ये गोपाल नायक जी को अमीर खुसरो ने छल से हराया था। अगला प्रश्न देख लीजिए, अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में रहते थे। अलाउद्दीन खिलजी जो है खिलजी वंश के शासक थे, जो घोड़ा दागो और हुलिया लिखो का भी आप जो है शुरू किए थे इस तरह की प्रथा को। तो अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में रहते थे। अब देखिए छह भागों में क्रमिक पुस्तक मलिका, छह भागों में क्रमिक पुस्तक मलिका की रचना किसने किया? तो भातखंडे जी किए थे। भातखंडे जी किए थे क्रमिक पुस्तक मलिका की रचना किए थे भातखंडे जी। छह भागों में पाया जाता है। देखिए तबला बाद के रचयिता कौन थे? तो अमीर खुसरो। तबला बाद जो होता है, तबला बाद को आविष्कार किसने किया? तबला बाद का तबला किसने बनाया? तो अमीर खुसरो इसका सही उत्तर होगा। तबला औनद बाद है। औनद बाद का मतलब जो चमड़ा से बना होता है। तो तबला किस श्रेणी में आता है भाई? तो औनद बाद में आता है। अब देखिए दाहिने तबले, दाहिने तबले मतलब छोटा जो होता है, छोटा तबला, दाहिने तबले छोटा तबला में आठ लकड़ी का गट्टा जिसको आप ऊपर से नीचे पीट कर उसको मतलब चढ़ाते हैं और नीचे से ऊपर पीटते हैं तो वो उतरता है। और बायां तबला को डगा कहा जाता है, उसमें गट्टे का प्रयोग नहीं भी होता है और होता भी है। तो प्रश्न आपका छोटे तबला से ही पूछता है। अब देखिए दीपचंडी ताल के बोल को लिखिए। तो दीपचंडी ताल का बोल है धा धिन धा धा तिन ता तिन धा धा धिन। तो इसमें देखिए कितने कितने मात्रा है? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। तो इसमें विभाग होते हैं एक दो तीन चार। तो आपसे पूछे दीपचंडी में कितने विभाग होते हैं? तो चार और तालीस में पहले और चौथे, और फिर देखिए यह आपका ग्यारहवें पर ताली है और खाली आपका जो है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ पर खाली है। विभाग आपका चार है, आठ पर खाली है और तालीस में एक दो तीन, तीन ताली है दीपचंडी में। तो आपसे क्वेश्चन पूछता है, प्रश्न पूछेगा दीपचंडी में कितने ताली है? तो तीन ताली है और कितने खाली है? तो एक खाली है। अब देखिए दाहिना तबला कितने स्वरों से मिलाया जाता है?
दाहिना तबला जो होता है किन स्वरों से मिलाया जाता है? तो सा, सडज, मध्यम, पंचम और तार सप्तक का सा। इससे आपको दाहिना तबला मतलब छोटा तबला जिसमें आठ गट्टे होते हैं, छोटा जो तबला होता है दायां हाथ से जो बजाते हैं आप, उसको सडज, मध्यम, पंचम और तार सप्तक के साथ से मिलाया जाता है। ठीक है, छोटे मुंह का तबला मिलाया जाता है, मतलब वो दाहिना तबला वही तार सप्तक से मिलाया जाता है। अब एक क्वेश्चन पूछता है बाएं तबले में कितने गट्टे होते हैं लकड़ी के, तो इसमें शून्य कर दीजिएगा, क्योंकि इसमें कभी-कभी गट्टा लगता भी है नहीं भी लगता है, तो इसको शून्य माना जाता है। आगे प्रश्न देखिए, धीक धीनता बोलों का प्रयोग होता है, धीक धीनता बोलों का प्रयोग कहाँ होता है? तो पेशकारा में। पेशकारा आपको दिखाने के लिए इसमें इस तरह के बोल का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, पखावज पर बजने वाले खुले बोलों के समूह को क्या बोलते हैं? तो परन बोला जाता है। तो पखावज जो होता है ध्रुपद के साथ बजता है, इस पर जो है बजने वाले खुले बोलों के समूह को क्या कहते हैं? तो परन। अगला देखिए प्रश्न है, किसी बोल को तीन बार बजाकर सम पर मिलाने को तिहाई कहते हैं। किसी बोल को आप तीन बार बजा दीजिए और सम पर मिला दीजिए तो उसको आप बोलिएगा तिहाई। याद रखिएगा तिहाई के प्रकार हैं, दो तरह के तिहाई बजाए जाते हैं, एक दमदार और एक बेजान का मतलब बेदम। तो तिहाई कितने प्रकार के? दो प्रकार के, दमदार और बेदम। देखिए विस्तार किया जाता है, किसका किसका विस्तार किया जाता है? तो आप विस्तार करेंगे कायदा का, पेशकारा का विस्तार किया जाता है। तो इसका देखिए आप विस्तार किसका किसका करेंगे जी? कायदा और पेशकारा का। तो आप देखिए लगी लड़ी बजाई जाती है, तो लगी लड़ी आपसे प्रश्न पूछे लगी लड़ी कहाँ बजाई जाती है? तो दादरा ताल में भी और कहरवा ताल में भी बजाया जाता है। अब देखिए पखावज पर बजने वाले तालों के नाम बताइए, दीपचंडी और धमार, दीपचंडी और धमार। तो अब देखिए पखावज पर कौन कौन ताल बजता है? तो दीपचंडी और धमार। तो दीपचंडी का बोल क्या होता है जी? दीपचंडी का बोल होता है धा धिन धा धा तिन ता तिन धा धा धिन, ये दीपचंडी का बोल है। अब देखिए आपसे पूछा जाए रूपक ताल का बोल बताइए, तीन तिन्ना धिन्ना धिन्ना, मतलब इसमें रूपक ताल के बोल हैं तीन, इसमें विभाग है एक दो तीन। इसमें टोटल मात्रा क्या है? तीन दो पाँच और दो सात, सात मात्राओं का ताल जो होता है उसका नाम है रूपक। और इस पे एक खाली और एक ताली होता है, एक पर खाली होता है और चार पर ताली होता है। याद रखिएगा सात मात्राओं का ताल है रूपक ताल। और दीपचंडी ताल में कितने मात्राएं होती हैं? तो चौदह। अब देखिए झप ताल, झप ताल में कितने मात्राएं होती है जी? दो तीन पाँच और दो सात और तीन दस, दस मात्राओं का दीपचंडी ताल, सॉरी झप ताल होता है। धिन्ना धिन धिन्ना तिन्ना धिन धिन्ना, देखिए एक पर ताली तीन पर ताली और फिर आपको एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, एक पर ताली, तीन पर ताली और आठ पर ताली। और आपका खाली जो होता है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः पर खाली हो जाता है। विभाग कितना है? एक, दो, तीन, चार। तो झप ताल में दस मात्रा है, चार विभाग है, एक, तीन और आपको आठ पर ताली है, आपको जो है छः पर खाली है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, देखिए छोटे ख्याल गाए जाते हैं तीन ताल, एक ताल, रूपक ताल, झप ताल। तो छोटे ख्याल के साथ बजाए जाने वाले तालों का नाम है तीन ताल। तीन ताल। छोटे ख्याल के साथ कौन कौन ताल बजाते हैं? तीन ताल, एक ताल, रूपक ताल, झप ताल। अब देखिए विलंबित ख्याल के साथ कौन कौन ताल बजाए जाते हैं? तो तिलवाड़ा ताल बजाया जाता है, एक ताल बजाया जाता है, झुमरा ताल बजाया जाता है, रूपक ताल बजाया जाता है। तो अब देखिए विलंबित ख्याल के साथ आप तिलवाड़ा ताल, एक ताल, झुमरा ताल, रूपक ताल, वहीं छोटे ख्याल के साथ आप बजा रहे हैं तीन ताल, एक ताल, रूपक ताल, झप ताल। अगला प्रश्न देखिए, किन तालों में ध्रुपद गाए जाते हैं? तो चार ताल, तिवरा ताल और शूल ताल, मत ताल। तो ध्रुपद के साथ कौन कौन ताल बज रहे हैं? चार ताल, तीवरा ताल, शूल ताल और मत ताल। देखिए चार ताल का बोल देखिए, धा धा दिनता किट धा दिनता तिटकत गदिगन। इसमें देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः विभाग है और बारह मात्रा है। एक पर, एक पर ताली है, पाँच पर ताली है, आपको आठ पर ताली है, फिर ग्यारह पर ताली है। देखिए एक, दो, तीन, चार, चार ताली हो गया और दो खाली हो गया, दो खाली हो गया, खाली किस पे है? तीन पर है और फिर आपको सात पे है। तो चार ताल का मात्रा कितना है? बारह। एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः विभाग है, दो दो मात्रा का छः विभाग है, दो दो मात्रा का छः विभाग है चार ताल में। और तो इस तरह से बारह ताल, बारह मात्रा हो गए चार ताल में, और इसमें आपको जो है चार ताली है, दो खाली है। अगला प्रश्न देख लीजिए, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, चलते फिरते गीत गाए जाते हैं किसमें? दादरा और कहारवा में। तो प्रश्न आपसे पूछते, पूछ दे कि चलते फिरते गीत जो होता है किस ताल में गाए जाते हैं? तो दादरा और कहारवा उत्तर होगा। देखिए तबला के छह घराने हैं, तबला के छह घराने हैं। देखिए यूपी में जो है, यूपी में तबला के कौन कौन घराने हैं? तो लखनऊ, फारुखाबाद और बनारस। लखनऊ, फारुखाबाद और बनारस, ये तीन घराने जो हैं उत्तर प्रदेश में हैं। अब देखिए अगला प्रश्न है, पंडित समता प्रसाद और किशन महाराज किस घराने से संबंधित थे? तो ये आंसर हो जाएगा बनारस घराने से। बनारस घराने से पंडित समता प्रसाद और किशन महाराज संबंधित थे। बनारस घराने से ठुमरी भी प्रसिद्ध है। अगला देखिए, दिल्ली घराने की वादन शैली को क्या कहा जाता है? तो किनार का बाज कहा जाता है। तो आपसे प्रश्न पूछे, किनार का बाज किस घराने को कहा जाता है? किस घराने के वादन शैली को किनार का बाज कहा जाता है? तो दिल्ली घराने के वादन शैली को किनार का बाज कहा जाता है। अगला देखिए, पंजाब घराने की जो है पंजाब घराने का उत्पत्ति और विकास जो है स्वतंत्र रूप से हुआ है। स्वतंत्र रूप से मतलब किसी पर आश्रित नहीं, अपने आप इसका उत्पत्ति और विकास हुआ है पंजाब घराने का। तो जाकिर हुसैन पंजाब घराने से बिलोंग करते हैं, जिनको प्रश्न पूछा जाता है जाकिर हुसैन किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं, तो जाकिर हुसैन तबला वादन में प्रसिद्ध हैं। हाल ही में उनको पद्मश्री भी मिला है। अब देखिए, दो मात्रा में तीन मात्रा बोलने को क्या कहा जाता है? लयकारी। और इसको मतलब तीन बटे दो, मतलब तीन बटे दो का मतलब हुआ, तीन बटे दो का मतलब हुआ तीन बोल को दो बोल में बोलना, मतलब इसको आड़ बोला जाता है। आड़ एक तरह का लयकारी है जिसमें तीन मात्रा को दो मात्रा में बजाया जाता है। अगला प्रश्न है, धमार ताल की तिगुन कितने मात्रा में आएगी? तो चार पूर्णांक दो बटे तीन, मतलब चार तीन बारह दो चौदह बटे तीन। धमार मात्रा की तिगुन मतलब धमार ताल जो होता है चौदह मात्रा का होता है, और तिगुन मतलब एक, एक मात्रा में तीन बजाने को तिगुन बोलते हैं। तो धमार मात्रा की तिगुन कितने में आएगा? चार पूर्णांक दो बटे तीन, मतलब चौदह बटे तीन मात्रा में आएगी, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, तालों में समान मात्रा और समान विभाग के ताल हैं। तो इसका जो है देखिए, तीव्र रूपक, एक ताल, चार ताल, ये सभी में जो है समान मात्रा का ताल है। तालों में समान मात्रा और समान विभाग हैं, तीव्र ताल, एक ताल, चार ताल। तो सभी में जो होता है बारह मात्रा होती है, बारह मात्रा होती है तीव्र रूपक और एक ताल और चार ताल में। तो आपसे पूछा जाए समान मात्राओं और समान विभाग वाले तालों का नाम बताइए, तो तीव्र रूपक और एक ताल और चार ताल। अगला प्रश्न है देखिए, चार ताल की आड़ आठ मात्रा में आएगी। चार ताल की आड़ कितने में आएगी? तो आठ है, बारह मात्रा की ताल है तो इसको आप तीन बटे दो करिएगा तो आठ मात्रा आ गया जी। तो चार ताल की आड़ कितने में आएगी? आठ मात्रा में, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, चौदह मात्राओं की तालें कौन कौन है? तो चौदह मात्राओं की ताल है दीपचंडी ताल, धमार ताल, आड़ा चार ताल, उसके बाद झुमरा ताल। तो इस तरह से आप जो है चौदह मात्राओं के ताल कौन कौन है? तो दीपचंडी, धमार, आड़ा चार ताल और झुमरा। ये देखिए, अगला प्रश्न है, तबला सोलो के साथ बजाई जाने वाली स्वर रचना को क्या कहा जाता है? तो लहरा कहा जाता है। लहरा कहा जाता है। तबला सोलो जब बजता है उसके साथ हारमोनियम से लहरा बजाया जाता है। तीन ताल स्वर मंत्रा। अब देखिए, गायन वादन में साथ, गायन वादन के साथ तबला बजाना, इसको कहते हैं संगत। तो गायन वादन के साथ तबला बजाने को क्या कहते हैं? तो संगत इसका उत्तर हुआ। अब दादरा ताल के बोल आपसे पूछे तो धा धिन्ना धा तुन्ना, मतलब दो विभाग है इसमें, छह मात्रा है, एक ताली है एक खाली है, पहले पर ताली और चौथे पे खाली, याद रखिएगा। दादरा का बोल क्या है? धा धिन्ना धा तुन्ना। वहीं कहरवा का बोल क्या है जी? कहरवा का धागे नाती नक धिना, मतलब इसमें भी एक ताली और एक खाली, एक पर ताली है और आपको जो है पांचवें पे खाली है। दो विभाग है इसमें, आठ मात्रा है कहरवा में और दादरा में छह मात्रा है। तो एक देखिए ट्रिक याद करिए, दादरा तीन अक्षर का है तो तीन दूना छः, मतलब दादरा में छः मात्रा होंगे। और देखिए कहरवा चार चार अक्षर का है तो चार दूना आठ, मतलब कहरवा में आठ मात्रा होता है। दोनों में दो विभाग होते हैं, दादरा मतलब तीन दूनी छः मात्रा का होगा दो विभाग, और कहरवा चार दूना आठ मात्रा का होगा दो विभाग। दोनों में एक ताली एक खाली। अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है हिंदुस्तानी संगीत का घराना किराना घराना, ग्वालियर घराना, आगरा घराना, मेवाती घराना, दिल्ली घराना भी आता है। अब देखिए अगला प्रश्न देखिए, हिंदुस्तानी संगीत का सबसे पुराना घराना क्या है? ग्वालियर घराना। ग्वालियर ध्रुपद गायन शैली का भी प्रारंभ ग्वालियर घराना से हुआ, जहां से तानसेन, हरिदास ये सब संबंधित थे। तो हिंदुस्तानी का, हिंदुस्तानी संगीत का मतलब उत्तर भारत संगीत का सबसे पुराना घराना ग्वालियर, और हिंदुस्तानी संगीत पद्धति में जो है ग्वालियर घराना सबसे पुराना है, इंदौर ग्वालियर। ध्रुपद गायन घराना ग्वालियर घराना। आपसे प्रश्न पूछता है ध्रुपद गायन के घराना के नाम से किस घराना को जानते हैं? तो ग्वालियर घराना को जानते हैं। बड़े गुलाम अली खान कहाँ से थे? पटियाला घराना से। बड़े गुलाम अली खान कहाँ से प्रसिद्ध थे, मतलब कहाँ से संबंधित थे, किस घराने से? तो पटियाला घराना से। ध्रुपद शैली के लिए शुरू, ध्रुपद शैली ग्वालियर घराना, इसकी शुरुआत मतलब ध्रुपद शैली का जनक किसको बोलते हैं? तो स्वामी हरिदास को बोलते हैं, जो तानसेन के गुरु हैं। अब देखिए ख्याल गायकी का जन्मदाता ग्वालियर घराना। ख्याल, ख्याल गायकी जो बड़ा ख्याल छोटा ख्याल होता है, तो इस ख्याल, ख्याल गायकी के जन्मदाता कौन सा घराना है? तो ग्वालियर घराना। अगला प्रश्न देखिए, शास्त्रीय गायन से संबंधित मल्लिकार्जुन मंसूर है। मल्लिकार्जुन मंसूर किससे संबंधित है? तो शास्त्रीय संगीत गायन से। अग, अगला देखिए मिनाज मानसी, पिनाज मानसी किससे संबंधित है? गजल गायकी से। पिनाज मानसी गजल गायकी से। तानसेन, हरिदास, बैजू बावरा ये ध्रुपद गायन से संबंधित थे। तानसेन, हरिदास, बैजू बावरा ग्वालियर घराने ध्रुपद गायन से संबंधित थे। अब देखिए कर्नाटक संगीत के पिता पुरंदर दास को कहा जाता है, तो कर्नाटक संगीत के जनक कौन है? तो पुरंदर दास। अब वहीं देखिए आपसे त्यागराज किस संगीत से संबंधित है? तो यह, यह भी कर्नाटक या दक्षिण भारत संगीत से संबंधित है त्यागराज। अगला प्रश्न देखिए, गजलों के जनक कौन है? तो अमीर खुसरो है, जो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में रहते थे। गजलों का जनक कौन, किसको कहा जाता है? तो अमीर खुसरो को। देखिए माइकल जैक्सन आपको पॉप संगीत से संबंधित है। वहीं राग देश, राग देश का गायन समय क्या होता है? रात्रि का सेकंड पहर होता है। रात्रि का सेकंड पहर में राग देश गाते हैं। अमीर खुसरो द्वारा आविष्कार किया गया किस किस चीज़ का? तो सितार का, कव्वाली का, राग में ख्याल का और फिर तराना का। तो तराना हुआ, ख्याल गायकी हुआ, कव्वाली गायकी हुआ, सितार का आविष्कार, ये सभी अमूर, अमीर खुसरो जो हैं, इनको इसका श्रेय जाता है। सितार के आविष्कार, कव्वाली ख्याल गायन और तराना गायन का श्रेय किनको जाता है? तो अमीर जो होता है, अमीर खुसरो को, जो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में रहते थे। तो आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।